समुद्र के बीच में सत्ह इतनी उची कैसे है इसे किसी इंसान ने बनाया है या कुद्रत ने इस पर कई साल रिसर्च हुआ जो यही बताता है कि ये जगह रामसेतु का अवशेश है जो मानव निर्मित है इसा लग रहा है कि मैं किसी किनारे पर खड़ा हूं दोनों और समुद्र हैं दो बड़े-बड़े समुद्र और उनके बीच पर आप दौन लगा सकते हैं ये तभी संभाव है जब आप उस जगह पर मौजूद हो जिस जगह को किसी और ने नहीं बलकि श्रीराम ने बनाया है जहां आज हमारे कदम हैं वहां कभी श्रीराम के कदम पड़े थे ये सोच ही आपको खुशियों से भर देती है अभी सतह पर रेत नजर आ रही थी लेकिन त्रेता युग में सतह पत्रीली थी कहते हैं जलवायू परिवर्तन की वजह से पत्थर दपते चले गए वो आज भी दिखते है इस सेतु के नीचे समुदर की तह में हमने ये वादा निबाया यह समुदर तल की सतह पर राम सेतु का स्थित्व है आगे हम आपको यह देखाएंगे कि समुदर तल से नीचे राम सेतु कैसा नजर आता है इस जगह को छोड़ने का मन नहीं था लेकिन जाने का वक्त हो गया था हमने सेतु पर अंतिम नजर डाली एक बार और सपर्श किया और निकल पड़े अगले सफर पर हिंदुस्तान को पहली बार समंदर के अंदर से राम सेतु का दृश्चम दिखाने के लिए राम सेतु से दूर समुदर के एक और ठिकाने की योड़ राम सेतु देखने वाले धनुश कोड़ी से लौट जाते हैं जो थोड़ी हिम्मट जुटाते हैं वो सरकारी अनुमती लेकर अवशेश तक पहुँचते हैं अब हम जहां जा रहे थे वहां आज तक कोई टीवी कैमरा नहीं पहुचा अब हम उस जगा पर जा रहे हैं जहां आज तक कोई नहीं गया है जहां से हम अंदर राम सेतु कैसा नजर आता है यह आपको दिखाने वाले है कैसा दिखता होगा राम सेतु का समुद्र में ढूबा हिस्सा क्या तैरते पत्थर भी दिखेंगे ऐसे कई सवालों के जवाब हासिल करने थे लेकिन समंदर की गहराई में उतरने के लिए खास तयारी करनी थी शान हुचकी थी इस मिशन को कल अंजाम देंगे अगले दिन सुभा होते ही हम मन्जिल के लिए रवाना हो गए अब इस बोट के जरीए हम उस जगा पर पहुचेंगे जहां से हम पानी के अंदर दाखिल हो सकते हैं तो फिलाल समंदर के अंदर राम सेतु के द्रिश्चन की तलाश में रोमांच भी था और थोड़ा डर भी जो टीम हमें राम सेतु की तह तक ले जाने वाली थी उसने हमारा डर कम किया पता चला कि राम सेतु के पत्थरों को देखने के लिए जादा गहराई में जाने की जरूरत नहीं पड़ती 15 से 20 वीट में सब नज़र आता है बीच समुद्र में बोट की रफ़तार धीमी हो गई हम एक बार फिर राम सेतु के इलाके में प्रवेश करने वाले थे अभी जल्मक में नज़र आ रहा है क्योंकि समय के साथ यहां काफी बदला हुए है लेकिन इससे पहले राम सेतु यहाँ पर आपको साफ नज़र आता था यह कई हजार साल पुरानी बात जो उस्थानिये लोग बताते हैं उस कहानी का हिस्सा यही है पौरानिक साक्षयों के मुताबिक राम सेतु का इलाका बहुत बड़ा था लेकिन 1480 और 1964 के चक्रवात ने उसे कई हिस्सों में तोड़ दिया हम ऐसे ही एक हिस्से में पहुँचे थे जो पानी में पूरी तरह डूब चुका है लेकिन सतह बहुत गहरी नहीं है कुछ देर बाद हम ऐसे हिस्से में पहुँचे जहां समुद्र की सतह और पत्थर साफ दिख रहे थे समुद्र की गहराई की बीच अचानक से हम एक ऐसी जगा पर आकर ठहर गये यह यूँ कर यह कि इस जगा ने हमें ठहरने के लिए मजबूर कर दिया जहां आज भी राम सेतु के साक्षा हमें समुद्र के भीतर नज़र आ रहे हैं एक एक गहराई के बाद यह उत्तली से जमीन नज़र आने लगी और उसके बाद यह देखिए नीचे आपको राम सेतु के पत्थर मज़र नज़र आ रहे हैं